नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Synergy Ias Academy के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मैं आपका दोस्त राही मेहता आपके लिए Ancient History सीरीज की एक और इम्पोर्टेंट वीडियो लेकर सामने आया हूँ। इस वीडियो के अंदर हम मोस्ट स्पेसिफिकली Vedic Literature के ऊपर बात करेंगे। कई सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो इस बार hcs के एग्जाम के अंदर अपीयर हो रहे हैं और उन स्टूडेंट्स का हमेशा ये डाउट रहता है कि सर Vedic Literature हमें ढंग से समझ में नहीं आता है। इसके अंदर कई सारे ऐसे इंपॉर्टेंट वर्ड्स मेंशन किए गए हैं, ऐसे कॉम्प्लिकेटेड वर्ड्स मेंशन किए गए हैं जिनको याद करने में हमें बार-बार परेशानी होती है, हम समझ नहीं पाते हैं कि किस प्रकार से इनको याद किया जाए। तो उसी प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए मैं आपके लिए आज एक बहुत ही स्पेसिफिक वीडियो जो पूरी की पूरी Vedic Literature पर ही बेस्ड रहेगी, इस पर हम विस्तृत चर्चा करेंगे, सारे के सारे लिटरेचर के बारे में जानेंगे, क्या थी, कैसे थी, किसने लिखी, जिस जिसका भी नाम हमको पता लगेगा, उनके अंदर मौजूद क्या है, वो किसके बारे में बात करती हैं, हमको किस प्रकार की बात में बताती हैं। तो ये डिटेल्ड वीडियो Vedic Literature पर रहेगी। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यह ही जान लें कि Vedic Literature है क्या, इसका मतलब क्या है, कब लिखी गई थी, ठीक है जी। तो Vedic Literature जो है ये हमारे एंशियंट सेक्रेड पवित्र ग्रंथ हैं जिन्होंने ही हिंदुइज्म की नींव रखी। हिंदुइज्म की नींव रखने वाले यह सबसे पवित्र ग्रंथ, दुनिया के सबसे पुराने ग्रंथ, दुनिया की सबसे एंशियंट लिटरेचर, सबसे ओल्डेस्ट रिलीजियस टेक्स्ट में ये आते हैं। ठीक है दोस्तों, पूरी दुनिया में इनसे पहले लिखी गई कोई भी किताब मौजूद नहीं है। पूरी दुनिया में धर्म के ऊपर बात करने वाली इनसे पुरानी और कोई भी किताब नहीं है। और यही Vedic Literature जो है उसके अंदर जो हमको समझाया गया है, जो लिखा गया है, वो हिंदुइज्म का सबसे ज्यादा कह लीजिए फाउंडेशन हिंदुइज्म की इन्हीं से ही तैयार होती है। तो इसके साथ साथ हमारे Ancient History का ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है। यूपीएससी और एचपीएससी दोनों ही इनके ऊपर सवाल पूछते रहते हैं, तो हम इसको डिटेल में डिस्कस करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो <clears throat> Vedic Literature यानी कि ऐसी लिटरेचर जो वेदों से जुड़ी हुई है। Vedic Literature ऐसी लिटरेचर जो वेद से जुड़ी हुई है। वेद क्या है? वेद कुछ ऐसे टेक्स्ट हैं, कुछ ऐसे ग्रंथ हैं जिनको संस्कृत भाषा के अंदर लिखा गया था, जो कि दुनिया की सबसे पुरानी भाषाओं में से एक है, सबसे पुराने यह ग्रंथ है। ठीक है दोस्तों, तो यही Vedic Literature है। इसमें बहुत कैटेगरीज हैं आगे। Vedic Literature के अंदर <clears throat> वेद, उपवेद, इसके साथ ब्राह्मण्स, आरण्यक्स, उपनिषद, वेदांग, स्मृति, ये धर्मशास्त्र, महाकाव्यास, पुराण, शास्त्र, दर्शन, ये सारा का सारा जो मटेरियल है ये Vedic Literature का ही पार्ट है। ठीक है दोस्तों, कौन कौन सा? वेद हो गए, ब्राह्मण हो गए, उपनिषद हो गए, आरण्यक हो गए, महाकाव्यास हो गए, वेदांग हो गए, उपवेद हो गए, ये सभी Vedic Literature का ही हिस्सा है। जैसे कि यहाँ पर मेंशन किया गया है संहिता, संहिता यानी कि वेद, ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद, ये सभी Vedic Literature का हिस्सा है। इन सभी के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं हमारी कि <clears throat> श्रुति Vedic Literature से, ठीक है। Vedic Literature शुरुआत करते हैं। सबसे पहला हमारा टॉपिक रहेगा आज का श्रुति Vedic Literature. दो टाइप की Vedic Literature हमारे पास मौजूद है, एक है श्रुति और एक है स्मृति, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले श्रुति Vedic Literature, यह वो लिटरेचर है Vedic Literature जो सबसे ज्यादा फंडामेंटल, सबसे ज्यादा फाउंडेशन, सबसे पुरानी, सबसे पहले लिखी गई जो Vedic Literature है उसको हम श्रुति Vedic Literature बोलते हैं, जिनके अंदर ही आते हैं चारों के चारों वेद, ठीक है दोस्तों। तो <clears throat> व्हाट आर वेद, इसी से ही शुरुआत करते हैं। पहला सवाल हम अपने आप से पूछते हैं, व्हाट आर वेद। वेद मतलब टू नो, वेद का अर्थ होता है टू नो, यानी कि जानना, यानी कि इच्छा रखना, यानी कि जानने की इच्छा रखना, नॉलेज। वेद मतलब नॉलेज, वेद मतलब ज्ञान, वेद मतलब जानना, ठीक है दोस्तों। इसके साथ साथ यह अर्लीस्ट लिटरेचर है पूरे दुनिया के अंदर, भारत के अंदर, संस्कृत के अंदर यह लिखी गई है और दशकों दशक, सदियों के सदियां बीत गई, वेद जो थे यह ओरली ट्रांसफर किए जा रहे थे एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन, यानी कि इनको लिखा बा-, बहुत बाद में गया, परंतु पहले इनको एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन बार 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 ओरली ही ट्रांसफर किया गया, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन सीखती गई और सुनती गई, समझती गई और आगे यह चलता रहा। बहुत बाद में, बहुत अंत में जाकर इनको कभी लिखा गया, इनको कंपाइल किया गया और इनको ग्रंथ का रूप दिया गया, इनको Vedic Literature का रूप दिया गया, ठीक है दोस्तों। और उसके साथ साथ वेद क्या है? वेद है अपौरुषेय, वेद है अपौरुषेय, यानी कि इनकी जो रचना है यह मानवों के द्वारा नहीं हुई है, ये डिवाइन रचना है, डिवाइन रेवलेशंस हैं, डायरेक्ट भगवान के द्वारा हमको ये ज्ञान दिया गया, वैदिक ज्ञान दिया गया। उस वैदिक ज्ञान को हमने Vedic Literature के रूप में ओरली ट्रांसफर करना शुरू किया और उसके बहुत समय के बाद हमने जाकर इनको लिख दिया, ठीक है जी। और यह वेद जो है यह पूरी की पूरी दुनिया को, पूरी की पूरी दुनिया को एक ही परिवार का हिस्सा मानते हैं और वही हमारे द-, देश का जो कह लीजिए एक प्रकार से काफी प्रचलित डायलॉग भी है, वसुधैव कुटुंबकम, के सारा का सारा जो पूरी की पूरी दुनिया है वह एक ही परिवार का हिस्सा है। ऋग्वेद भी पूरी ही दुनिया को एक ही परिवार मानते हैं, ठीक है दोस्तों। तो अब स्टार्ट करते हैं वेद। हमारे पास टोटल चार वेद हैं। पहला वेद है हमारे पास ऋग्वेद, दूसरा वेद है सामवेद, तीसरा यजुर्वेद एवं चौथा अथर्ववेद। यह चार वेद है हमारे पास, ठीक है दोस्तों। स्टार्ट करते हैं ऋग्वेद से। ऋग्वेद जो है वो लगभग लगभग 1700 बीसी के अंदर कंपाइल किया गया था। यह सबसे पुराना वेद है, सबसे सिग्निफिकेंट वेद है। इस वेद के अंदर टोटल 1028 हिम्स यानी कि 1028 संहिताज इसके अंदर मौजूद है, ठीक है। ऋग्वेद किसके बारे में बात करता है? ऋग्वेद अलग-अलग भगवानों के बारे में बात करता है, उनकी प्रेज करने की बात करता है, जैसे कि इंद्र देवता, अग्नि देवता, विष्णु देवता, रुद्र, वरुण देवता, इन सब भगवानों की प्रेज, ऋग्वेद के अंदर अलग अलग संहिताओं के द्वारा हम अलग अलग भगवान की प्रेज करने की कोशिश करते हैं। टोटल 1028 इसके अंदर हिम्स हैं, जिसे 10 मंडल में विभाजित किया गया है, यानी कि ऋग्वेद की सभी की सभी 1028 जो हिम्स हैं, इनको 10 भागों में 10 मंडल में विभाजित किया गया है। इसमें से दूसरे से सातवां मंडल जो है, यह सबसे पुराने हैं। दूसरे से लेकर सातवां मंडल जो है, यह सबसे पुराना है, एवं दसवां मंडल जो है, वह सबसे लेटेस्ट एडिशन है इस ऋग्वेद के अंदर। ठीक है दोस्तों, तो टोटल दस मंडल हैं, दूसरे से सातवां सबसे पुराना है और सबसे नया मंडल जो है वह दसवां मंडल है। दसवें मंडल के अंदर एक संहिता मेंशन की गई है जिसे हम पुरुष सुक्ता बोलते हैं। दसवां मंडल जो है उसके अंदर मेंशन की गई है पुरुष सुक्ता। एक ऐसी संहिता है जो हमको वर्ण व्यवस्था के बारे में जानकारी देती है। पुरुष सुक्ता के अनुसार वर्ण व्यवस्था जो है वो शुरू हुई कैसे? पुरुष सुक्ता हमको बताता है कि ब्रह्मा जी के मुख से ब्राह्मण उत्पन्न हुए, ब्राह्मणों का जन्म हुआ। ब्रह्मा जी की भुजाओं से क्षत्रियों का जन्म हुआ, ब्रह्मा जी की थाई से वैश्यों का और ब्रह्मा जी के पैरों से शूद्रों का जन्म हुआ। ऐसा हमको पुरुष सुक्ता बताती है। मैं खुद अपनी तरफ से नहीं बता रहा हूं, ऐसा पुरुष सुक्ता बताती है जो कि ऋग्वेद के दसवें मंडल के अंदर मेंशन किया गया है। इसके साथ साथ ऋग्वेद के अंदर गायत्री मंत्र भी मेंशन किया गया है। वही गायत्री मंत्र जो हमने सभी ने अपने स्कूलों के अंदर प्रेयर के दौरान गाया है। गायत्री मंत्र कहां पर मेंशन किया गया है? ऋग्वेद के अंदर मेंशन किया गया है। कौन से मंडल में मेंशन किया गया है? तीसरे मंडल के अंदर मेंशन किया गया है। ठीक है दोस्तों, इसके साथ साथ जो ऋग्वेद है इसका उच्चारण करने के लिए, ऋग्वेद की संहिताओं का उच्चारण करने के लिए आपको किसी एक स्पेसिफिक प्रीस्ट, पुरोहित की मदद लेनी पड़ेगी। और ऋग्वेदा के रिलेटेड जो हमारे पास प्रीस्ट हैं उन्हें हम होत्री कहते हैं। ठीक है दोस्तों, ऋग्वेदा के मंत्रों का उच्चारण करने के लिए आपको एक स्पेसिफिक पुरोहित या प्रीस्ट की जरूरत पड़ेगी जिसे हम होत्री कहते हैं। तो ये तो था ऋग्वेदा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट वेद के ऊपर अपने। नेक्स्ट वेद रहेगा हमारा यजुर्वेद। यजुर्वेद को लगभग लगभग 1000 से 800 बीसी के दौरान इसको लिखा गया। यजुर्वेद जो है, यह यजुर्वेद का मतलब होता है सेक्रीफाइस, यजुर्वेद का मतलब होता है वर्शिप, यानी कि किस प्रकार आपको यज्ञ करना है, किस प्रकार के रिचुअल्स करने हैं, किस प्रकार के सेक्रीफाइसेस करने हैं, किस मंत्र को उच्चारण करने के किस प्रकार के रूल्स हैं, किस प्रकार के रूल्स को आपको फॉलो करना है मंत्रों का उच्चारण करते हुए, किस रिचुअल को करते हुए किस प्रकार के रूल्स को फॉलो करना है, वो सब कुछ यजुर्वेद के अंदर लिखा गया है। तभी इनको रिचुअल बुक के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो सभी के सभी रिचुअल, सभी के सभी रूल्स एंड रेगुलेशंस मंत्रों के उच्चारण से रिलेटेड या किसी सेक्रीफाइस, किसी बलिदान से रिलेटेड, वो सभी के सभी यजुर्वेद के अंदर मेंशन किए गए हैं, जिसे दो भाग में विभाजित किया जाता है, यजुर्वेद का पुराना पार्ट जो है उसे ब्लैक, डार्क या फिर कृष्ण यजुर्वेद का नाम दिया गया है, और जो इसका लेटेस्ट पार्ट है, जो करंट पार्ट है, इसे हम व्हाइट, ब्राइट या शुक्ल यजुर्वेद के नाम से जानते हैं। तो यजुर्वेद के दो पार्ट हैं, शुक्ल यजुर्वेद एवं कृष्ण यजुर्वेद। कृष्ण यजुर्वेद पुराना है और शुक्ल यजुर्वेद जो है वह नया है। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं सामवेद के ऊपर। सामवेद को लगभग लगभग 200 से 1000 बीसी के बिटवीन में इसको लिखा गया। सामवेद से ही शुरुआत होती है पूरी दुनिया के अंदर म्यूजिक की। सामवेद को हम वेद ऑफ चैंट भी बोलते हैं, वेद ऑफ मेलोडी भी मेलोडी भी बोलते हैं, बुक ऑफ चैंट्स भी इसको बोलते हैं। सामवेद के अंदर कुछ अलग संहिताएं नहीं लिखी गई हैं। सामवेद के अंदर वही संहिताएं लिखी गई हैं जो ऋग्वेद के अंदर मेंशन है, परंतु ऋग्वेद की संहिताओं का उच्चारण किस प्रकार से करना है, किस प्रकार का उसके अंदर सुर डालना है, कैसा उसके अंदर संगीत डालना है, वह सारा का सारा उसको मेलोडी, उसको रिदम कैसे प्रोवाइड करनी है, वह सामवेद के अंदर लिखा गया है। इसी सामवेद के साथ ही दुनिया भर में और भारत भर में म्यूजिक की शुरुआत होती है। ठीक है दोस्तों, तो यह है सामवेद। चौथा जो वेद है हमारे पास वो है अथर्ववेद, जो सबसे बाद में लिखा गया और इसे वेद ऑफ मैजिक भी कहा जाता है, वेद ऑफ मैजिक फॉर्मूलाज भी कहा जाता है। अथर्ववेद के अंदर ऐसे स्पेल्स, ऐसे मंत्र, ऐसे तौर तरीके लिखे गए हैं जिससे हम एविल एवं बीमारियों, बुरी आत्माओं एवं बीमारियों को दूर भगाने के लिए जो मंत्र लिखे गए हैं वह अथर्ववेद के अंदर लिखे गए हैं। इसलिए इसे Ved of magic and Ved of medicine भी कहा जाता है। ठीक है जी, यजुर्वेद, सामवेद एवं ऋग्वेद, यह तीनों, पहले तीनों वेद जो हैं ये तो आर्यंस के द्वारा लिखे गए थे, परंतु अथर्ववेद जो है वो इकलौता ऐसा वेद है जो कि नॉन आर्यंस के द्वारा लिखा गया था। ठीक है दोस्तों, तो ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, चारों वेद हमने डिस्कस किए। आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट Vedic Literature के ऊपर, जिसका नाम है आपकी पुराण्स, ब्राह्मण्स, आरण्यक्स एवं उपनिषद। सबसे पहले बात करेंगे हम ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद हमने डिस्कस कर लिए। नेक्स्ट हम बात करेंगे ब्राह्मण्स लिटरेचर के ऊपर। ठीक है दोस्तों, तो ब्राह्मण लिटरेचर जो है इनको वेदों को लिखने के बाद लिखा गया। ब्राह्मण लिटरेचर जो है यह वेदों के एसेंस को कंटेन करती है। ब्राह्मण लिटरेचर जो है यह ऐसा टेक्स्ट है जो कि डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन हमको प्रोवाइड करता है वैदिक रिचुअल्स एवं वैदिक इंस्ट्रक्शन के बारे में। ब्राह्मण जो है वो एक प्रकार की कमेंट्री है जो वेदों के ऊपर लिखी गई है, डिटेल्ड कमेंट्री है। यह हमको साइंस ऑफ सेक्रीफाइसेस के बारे में बताती है।
जो ब्राह्मणिकल लिटरेचर है या ब्राह्मण्स जो Vedic Literature का पार्ट है, ये हमें साइंस ऑफ सेक्रीफाइस के बारे में बताती है। ठीक है दोस्तों, यानी कि कौन सा बलिदान यज्ञ के दौरान किया जा रहा है, उसका कारण क्या है, क्या उसका वैज्ञानिक कारण है कि इस प्रकार के बलिदान को उस यज्ञ के दौरान किया जा रहा है, किस प्रकार के रिचुअल को किस फॉलो किया जा रहा है, क्यों फॉलो किया जा रहा है, उसके पीछे की जो साइंस है वो सारी की सारी ब्राह्मण्स के अंदर लिखी गई है। They are detailed commentary, they provide detailed explanation regarding Vedic rituals and they are also known as Vedic applied part of the Vedas. They are also known as applied part of the Vedas. ठीक है दोस्तों, इसके साथ नेक्स्ट जो हमारी लिटरेचर है Vedic Literature, उसमें आते हैं आरण्यक्स। ब्राह्मण्स का जो फाइनल पार्ट है उनको हम आरण्यक्स बोलते हैं। ब्राह्मण्स का जो फाइनल पार्ट है उसको हम आरण्यक्स बोलते हैं, एवं आरण्यक्स का जो फाइनल पार्ट है उन्हें हम उपनिषद बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आरण्यक्स सबसे पहले बात करें, आरण्यक्स को हम फॉरेस्ट बुक्स के नाम से जानते हैं। Aranyaks means forest books. Aranyaks जो है ये ब्राह्मण्स का कंक्लूडिंग पोर्शन है। ब्राह्मण्स का अंत होता है आरण्यक लिटरेचर के द्वारा। जो आरण्यक्स है यह मिस्टिसिज्म में एवं सिंबोलिज्म में विश्वास रखती हैं। जो आरण्यक्स हैं यह रिचुअल्स को कंडेम करते हैं एवं उसके साथ साथ यह मेडिटेशन करने की बात पर थोड़ा स्ट्रेस देते हैं। आरण्यक्स जो है वह लिखे जाते थे वनप्रस्थ लोगों के द्वारा। आरण्यक्स लिखे जाते थे वनप्रस्थ लोगों के द्वारा। अब वनप्रस्थ कौन होते हैं? हम जानते हैं कि वैदिक सोसाइटी के अंदर आपके जीवन के चार चक्र हुआ करते थे। पहले चक्र में आप ब्रह्मचार्य जीवन जीते थे, दूसरे में आप गृहस्थ जीवन में आते थे, तीसरा हिस्सा जब आपके जीवन का शुरू होता था तब आप वनप्रस्थ हो जाते थे, तब आप घर को छोड़कर जंगलों में चले जाते थे, वहां बैठकर आप मेडिटेशन करते थे, ज्ञान की प्राप्ति करते थे और उसके बाद कहीं जाकर आप जब किताब लिखते थे उन किताबों को आरण्यक कहा जाता था। तो इनको वनप्रस्थ के द्वारा लिखा जाता था। और चौथी स्टेज होती थी आपके जीवन की संन्यास। पहली ब्रह्मचार्य, दूसरी गृहस्थ, तीसरी वनप्रस्थ और चौथी संन्यासी की स्टेज। ठीक है जी, तो यह है आरण्यक लिटरेचर जिन्हें फॉरेस्ट बुक कहा जाता है, जो कि रिचुअल्स को, सेक्रीफाइसेस को सिंबॉलिक और फिलोसफिकल मैनर में एक्सप्लेन करने की बात करते हैं, जो कि आपके रिचुअल्स को कंडेम करते हैं और उसके साथ साथ मेडिटेशन पर वो बात करने की स्ट्रेस करते हैं। वह है आरण्यक लिटरेचर। जो अगली इंपॉर्टेंट लिटरेचर है हमारे पास वो है उपनिषद। उपनिषद का मतलब होता है उप प्लस निषद।
उप का मतलब होता है नियर बाय एवं निषद का मतलब होता है सिटिंग डाउन। उपनिषद का अर्थ हुआ कि अपने गुरु के कदमों में बैठकर शिक्षा की प्राप्ति करना। उपनिषद जो है यह कंटेम्प्ररी है। उपनिषद तब लिखे गए जब गौतम बुद्धा एवं महावीर जैन जो थे वह अपने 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 रिगार्डिंग बुद्धिज्म एवं जैनिज्म को प्रमोट कर रहे थे उत्तर भारत के अंदर। उसके ही दौरान उपनिषद भी भारत के अंदर लिखे गए। They are contemporary to the age of Buddhism and Jainism in India. इसके साथ साथ जो उस समय उपनिषद के समय जब उपनिषद लिखे जा रहे थे तो हिंदू समाज के अंदर या वैदिक समाज के अंदर अगर हम सही तरीके से बोलें तो वैदिक समाज के अंदर जो ब्राह्मणिकल मोनोपोली थी वह काफी ज्यादा बढ़ चुकी थी, रिचुअलिज्म बढ़ चुका था, सेक्रीफाइसेस बहुत इंपॉर्टेंट हो गए थे एवं समाज के अंदर वर्ण व्यवस्था ने अपने पांव जो थे वो पूरी तरीके से पसार लिए थे। इन सब का विरोध करने के लिए ब्राह्मणिकल मोनोपोली, रिचुअलिज्म, सेक्रीफाइसेस, वर्ण व्यवस्था, इन सब का विरोध करने के लिए उपनिषद को लिखा गया। यह उपनिषद जो है यह इंडियन थॉट की कल्मिनेशन है, यानी कि इससे बेहतरीन फिलोसफी पूरी दुनिया के अंदर या पूरी की पूरी Vedic Literature के अंदर कहीं भी नहीं लिखी गई है। इसके बाद वेद जो है वो अपने एक्सट्रीम चरम पर, इनका ज्ञान जो है वो एक्सट्रीम स्थिति में पहुंच जाता है। उपनिषद जो है यह भी रिचुअल्स को कंडेम करते हैं, रिचुअल्स को सिंबॉलिकली फॉलो करने की बात करते हैं और इसके साथ साथ they put stress on right knowledge and right belief. इनका यह कहना है कि आपको किसी भी चीज को बिना उस पर सवाल किए, क्वेश्चन किए एक्सेप्ट नहीं करना है। यह गुरु शिष्य परंपरा इसके चलते भारत के अंदर चली और गुरु के कदमों में बैठकर आप ज्ञान प्राप्त करते थे, इसी को ही उपनिषद कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, टोटल 200 से ज्यादा उपनिषद जो है वह लिखे गए थे, परंतु आज की डेट में सिर्फ 108 उपनिषद ही बचे हैं। बाकी उपनिषद जो है वो हम नहीं बचा पाए, वो हमारे पास मौजूद नहीं है। अब 108 ही बचे हैं। उनमें से कुछ प्रमुख उपनिषद जैसे कि कठोपनिषद। कठोपनिषद के अंदर नचिकेता एवं यम की कहानी को मेंशन किया गया है। इसी प्रकार मुंडक उपनिषद, मुंडक उपनिषद से हमें सत्यमेव जयते का नारा मिला जो भारत का नेशनल मोटो है। मुंडक उपनिषद से कर्म थ्योरी हमको मिलती है एवं यूनिटी इन डाइवर्सिटी का कंसेप्ट भी मुंडक उपनिषद के अंदर ही मेंशन किया गया है। इसके साथ साथ बृहद आरण्यक उपनिषद जो हमें लाइफ आफ्टर डेथ के बारे में बताता है, ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ सोल के बारे में बताता है। इसी प्रकार जबल उपनिषद, जबल, जबल उपनिषद जो है वो हमें चर, चार वर्ण आश्रम सिस्टम के बारे में बताता है, चतुर्वर्ण आश्रम सिस्टम, ये जिसको अभी हमने डिस्कस किया थोड़ी देर पहले, जैसे कि पहला ब्रह्मचर्य, दूसरा गृहस्थ, तीसरा आपका वनप्रस्थ एवं चौथा आपका संन्यासी का जीवन, ये जबल उपनिषद के अंदर मेंशन किया गया है। और इसी प्रकार एक और इंपॉर्टेंट उपनिषद है जिसका नाम है श्वेत स्वत्र उपनिषद, जिसके अंदर भक्ति को सबसे पहले मेंशन किया गया है, श्वेत स्वत्र उपनिषद। ठीक है दोस्तों, तो यह थे उपनिषद। आगे बढ़ते हैं अब।
नेक्स्ट हमारा रहेगा आपका वेदांग। नेक्स्ट हमारा रहेगा वेदांग। वेदांग यानी कि वेदों के अंग। वेदांग यानी कि वो Vedic Literature जिनके बिना वेद अधूरे हैं। वेदांग ऐसी Vedic Literature है जो अलग अलग चीजों से डील करती है। वेदांग जो है वह मुंडक उपनिषद के अंदर मेंशन किए गए थे। मुंडक उपनिषद के अनुसार Vedic Literature के अंदर कुल छह वेदांग है। Vedic Literature के अंदर कुल छह वेदांग हैं और इनका नाम क्या क्या है? पहला वेदांग है हमारे पास शिक्षा। शिक्षा का अर्थ होता है प्रोनाउंसिएशन, शिक्षा का अर्थ होता है फोनेटिक्स। शिक्षा मतलब वह वेदांग जो कि study of sound, study of speech से रिलेटेड है कि किस वैदिक मंत्र का उच्चारण कैसे किया जाना चाहिए, कैसे उसके अलग-अलग शब्दों को बोला जाना चाहिए, किस रफ्तार से बोला जाना चाहिए, किस फ्रीक्वेंसी पर बोला जाना चाहिए, यह शिक्षा वेदांग के अंदर लिखा गया है। अगला वेदांग है हमारे पास कल्प वेदांग। कल्प वेदांग जो है वो रिचुअल्स के साथ डील करता है कि किस प्रकार आपको वैदिक सेरेमनीज परफॉर्म करते हुए कौन सा रिचुअल कब परफॉर्म करना है, कैसे परफॉर्म करना है। तीसरा वेदांग है हमारे पास व्याकरण। व्याकरण यानी कि ग्रामर। व्याकरण जो है ये ग्रामेटिकल रूल्स जो है संस्कृत भाषा के या वैदिक टेक्स्ट के, उसके साथ डील करता है। अगला हमारे पास वेदांग है निरुक्ता। निरुक्ता यानी कि एटिमोलॉजी। निरुक्ता एटिमोलॉजी यानी कि study of roots of the word, यानी कि वैदिक वर्ड्स कैसे उत्पन्न हुए, क्या उनका मतलब है, क्या उनकी रूट है, किन शब्दों को मिलाकर कौन सा शब्द बना है, इसका ज्ञान हमको निरुक्ता से प्राप्त होता है। और पांचवा हमारा जो वेदांग है वो है छंद वेदांग। छंद वेदांग यानी कि metrics. It explores the meters and rhythms used in the Vedic poetry, यानी कि किस प्रकार जब वैदिक टेक्स्ट आप पढ़ रहे हो, वैदिक पोएट्री आप पढ़ रहे हो, तो आपको किस रफ्तार से पढ़ना है, किस रिदम से पढ़ना है, छंद उसके साथ डील करता है। लास्ट वेदांग है हमारा ज्योतिष। ज्योतिष यानी कि एस्ट्रोफिजिक्स। ज्योतिष यानी कि, अ, आपका it, uh, pertains to the Vedic astronomy and time keeping. यह ज्योतिष जो है यह एस्ट्रोलॉजी नहीं एस्ट्रोनॉमी है, यानी कि Vedic Literature के अंदर ज्योतिष जो है वो उससे डील करता है कि जो दूसरी सेलेस्टियल बॉडीज है अर्थ को छोड़कर, उनकी और अर्थ की एपेरेंट जो पोजीशन है वो कैसे चेंज होती जा रही है, उसको अध्ययन करना ज्योतिष कहलाता है, ज्योतिष विद्या कहलाता है। ठीक है दोस्तों, तो ये थे हमारे पास सभी के सभी वेदांग। वेदांग के बाद अगली जो Vedic Literature आती है वो है शाद दर्शन। वेदांग के बाद जो अगली लिटरेचर आती है वो है शाद दर्शन। टोटल छह शाद दर्शन, दर्शन यानी कि फिलोसफी, टोटल छह स्कूल है भारतीय Vedic Literature के अनुसार फिलोसफी के। There are six schools of Indian philosophical thought. सबसे पहला है सांख्य। सांख्य के फाउंडर थे कपिल मुनि।
दूसरा है योग, योग के फाउंडर थे पतंजलि। तीसरा है न्याय, न्याय के फाउंडर थे गौतम। चौथा है वैशेषिक, वैशेषिक के फाउंडर थे कन्नड़। पांचवा है पूर्व मीमांसा जिसके फाउंडर थे जैमिनी। और छठा है वेदांता या फिर उत्तर वेदांत, उत्तर मीमांसा जिसके फाउंडर थे व्यास। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारे थे छह स्कूल्स ऑफ इंडियन फिलोसफी। एवं इसके साथ साथ हमारे पास मौजूद हैं पुराण। पुराण जो है टोटल अठारह हैं। पुराण जो है यह भी पवित्र ग्रंथ है। पुराण जो है यह किस प्रकार से दुनिया बनी, एंसेस्ट्रल लीनिएज, कौन से भगवान, कौन से राजा, गुप्त वंश, मौर्य वंश, राजाओं, माइथोलॉजी, मोरल गाइडलाइंस, इन सबसे जुड़े हुए, भगवानों के साथ जुड़े हुए जो हमारे ग्रंथ हैं उनको हम पुराण बोलते हैं। जैसे कि ब्रह्म पुराण, विष्णु पुराण, शिव पुराण, गरुड़ पुराण, मत्स्य पुराण, बहुत सारे पुराण, टोटल 18 पुराण हैं जो कि भरे हुए हैं बहुत ही बेहतरीन अलग-अलग तरीके की इंफॉर्मेशन से, नॉलेज से, अलग-अलग दुनिया से, अलग-अलग मिथ से भरे हुए जो भी हमारे पास टेक्स्ट है उनको हम पुराण के नाम से जानते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट हमारा रहेगा इतिहास। इतिहास यानी कि महाकाव्यास, इतिहास यानी कि एपिक्स। टोटल दो इतिहास है हमारे पास, दो महाकाव्यास है हमारे पास, एक है रामायण और दूसरी है महाभारत। रामायण के अंदर कुल चवालीस, चौबीस हजार श्लोक मौजूद हैं एवं राम, महाभारत के अंदर टोटल एक लाख श्लोक मौजूद हैं। रामायण महर्षि वाल्मीकि के द्वारा लिखी गई थी एवं महाभारत जो है वह महर्षि वेद व्यास के द्वारा लिखी गई थी। ठीक है दोस्तों, इसके बाद हमारे पास जो लास्ट पार्ट है Vedic Literature का वो है उपवेद। टोटल जैसे चार हमारे पास वेद है, उसी प्रकार चार हमारे पास उपवेद है। पहले उपवेद का नाम है धनुर्वेद, जो डील करता है वॉरफेयर के साथ, मिलिट्री स्ट्रेटजी के साथ और मिलिट्री टैक्टिक्स के साथ। तो पहला है धनुर्वेद। दूसरा है गंधर्व वेद, जो कि म्यूजिक से रिलेट करता है, म्यूजिकल थ्योरी और उसकी प्रैक्टिस से रिलेट करता है। तीसरा है हमारे पास शिल्पवेद। शिल्पवेद जो है वो आर्ट एंड आर्किटेक्चर से डील करता है। और लास्ट हमारे पास उपवेद है आयुर्वेद, जो कि मेडिसिन से रिलेट करता है, जो कि हमारी ट्रेडिशनल मेडिकल नॉलेज इसके अंदर मेंशन की गई है। ठीक है दोस्तों, तो ये थे हमारे पास उपवेद। तो <clears throat> हमने इस पूरी Vedic Literature के अंदर चारों वेद के बारे में जाना, ब्राह्मण्स के बारे में जाना, आरण्यक उपनिषद के बारे में जाना, वेदांग के बारे में जाना, एवं उसके साथ साथ ही हमने हमारे जो महाकाव्य हैं उनके बारे में भी और उपवेद के बारे में भी जाना। तो टोटल हमारी Vedic Literature जो है यह समाप्त होती है। ठीक है दोस्तों, तो इस वीडियो को आप चाहें तो बार बार देखकर अपने नोट्स बना सकते हैं। जो भी मैंने आपको बातें इसके अंदर डिस्कस करी वो आप इस पीडीएफ के माध्यम से भी देख पाएंगे, उसको भी अपने नोट्स के रूप में आप इस्तेमाल कर पाएंगे। अगर आपको फिर भी किसी प्रकार का डाउट होता है तो आप लाइक एवं कमेंट के माध्यम से मुझे बता सकते हैं, मैं आपके सवालों का ज़रूर जवाब दूंगा। मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद।